Hello दोस्तों, welcome back to my channel. This is knowregardingmedication video. दोस्तों आज हम बात करेंगे uric acid के बारे में कि ये क्या होती है और इसकी मात्रा बढ़ जाने पे हमारे शरीर में कौन-कौन सी दिक्कतें आती हैं और इसके इलाज के लिए कौन-कौन सी दवाइयाँ दी जाती हैं, जानेंगे पूरी डिटेल में। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों uric acid एक तरह का रसायन होता है जो कि हमारे शरीर में प्यूरिन्स के टूटने से बनता है और ये हमारे खून में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट को रेगुलेट करता है। और जो एक्सेस मात्रा में uric acid होते हैं वो किडनी से फिल्टर होके पेशाब के थ्रू बाहर निकल जाते हैं। लेकिन जब यही uric acid की मात्रा बढ़ जाती है तो ये हमारे शरीर के जोड़ों में और स्किन के अंदर इकट्ठा होने लगता है, जिसकी वजह से हमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं uric acid बढ़-, बढ़ने के क्या-क्या कारण होते हैं। तो जब हमारे शरीर में प्यूरिन्स की मात्रा बढ़ जाती है तो uric acid भी बढ़ जाता है। दोस्तों प्यूरिन्स एक तरह का ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो कि एनिमल बेस्ड फूड में पाया जाता है, जैसे चिकन, फिश और कुछ वेजिटेबल्स। अ, जब कोई पर्सन चिकन, मशरूम, मीट वगैरह का सेवन ज़्यादा कर लेता है तो उसमें मौजूद प्यूरिन्स की वजह से हमारे शरीर में uric acid ज़रूरत से ज़्यादा बनने लगता है और किडनी इसे पर्याप्त मात्रा में फ़िल्टर नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से uric acid की मात्रा हमारे शरीर में बढ़ने लगती है। और इसी के साथ कुछ ऐसी सब्जियां होती हैं जिसमें प्यूरिन्स ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, जैसे मशरूम, फूल गोभी, पालक और मटर। तो इनके ज़्यादा सेवन करने से भी uric acid की मात्रा बढ़ने लगती है। या फिर इसका एक कारण जेनेटिकल भी हो सकता है, जैसे हमारे फैमिली में माता-पिता या फिर दादा-दादी को ये प्रॉब्लम हुई होती है तो उनके आने वाली पीढ़ियों में भी uric acid की समस्या हो सकती है। इसके अलावा ऐसे मरीज जिनको शुगर या बीपी की दवाइयाँ काफ़ी लंबे समय से चल रही हैं तो इनके दवाइयों के ओवरडोज से भी uric acid बढ़ सकता है। अब जान लेते हैं इसके लक्षण के बारे में। तो जो इसका कॉमन लक्षण होता है वो होता है हमारे हाथ पैर की उंगलियों में दर्द होने लगता है और पैरों के तलवों में जलन होने लगती है।
और इसी के साथ uric acid हमारे किडनी में स्टोन के फॉर्म में इकट्ठा होने लगता है, जिसकी वजह से व्यक्ति को पेशाब करने में भी दर्द होती है। और इसके अलावा हमारे पूरे बदन के जोड़ों में और मांसपेशियों में दर्द होने लगता है और सूजन आ जाती है। अब जान लेते हैं इसके Prevention के बारे में कि अगर आपका uric acid बढ़ गया है तो आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले जिसमें भी जितनी भी सब्जियां और चिकन जिसमें प्यूरिन्स ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, जैसे मशरूम, फूल गोभी, पालक, मटर, रेड मीट, सी फूड, इन सब का सेवन करना बंद कर देना चाहिए। फैटी चीज़ें कम से कम खाना चाहिए। अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए। और इसी के अलावा कुछ फाइबर रिच प्रोडक्ट जैसे nuts, peanut butter, grains, potatoes, इन सब का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये uric acid लेवल को कम करने में हेल्प करते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसके इलाज के बारे में कि अगर किसी व्यक्ति का uric acid बढ़ गया है तो कौन-कौन सी दवाइयाँ चलाई जाती हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि ये एलोपैथिक दवाइयाँ होती हैं, ये आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं। ये वीडियो सिर्फ मेडिकल स्टूडेंट की जानकारी पर्पज़ के लिए है। तो इसमें बेसिकली तीन तरह की दवाइयाँ चलाई जाती हैं, एलोप्यूरिनोल, फेबुक्सोस्टेट और प्रोबेनासिड। और जो इसकी डोज होती है वो व्यक्ति के uric acid लेवल पे डिपेंड करता है कि उसका uric acid लेवल कितना बढ़ा हुआ है। लेकिन जो इसकी नॉर्मल डोज होती है वो इन तीनों में से कोई एक दवाई दिन में एक बार पंद्रह दिन तक चलाई जाती है और ज़रूरत पड़ने पर इससे ज़्यादा दिन तक भी चलाई जा सकती है। और इसी के साथ जब किसी व्यक्ति का uric acid बढ़ता है तो उसके जोड़ों में दर्द होता है और सूजन आ जाती है। तो दर्द को कम करने के लिए एन एस I D दवाइयाँ चलाई जाती हैं, जिसमें सबसे बेस्ट होता है कोल्चिसिन। ये मेडिसिन भी एक एक गोली सुबह शाम पंद्रह दिन तक चलाई जाती है। और सूजन को कम करने के लिए कुछ स्टेरॉइडल ड्रग भी चलाए जाते हैं, जैसे डेक्सामेथासोन, प्रेडनिसोलोन। इनमें से कोई एक गोली, एक एक गोली सुबह शाम पंद्रह दिन तक चलाई जाती है। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही दवाई से संबंधित जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।